हाय दोस्तों, 100 कहानी में आज दसवीं कहानी है और आप देख रहे हैं कि नौ कहानी आप लोग जिस तरह से पसंद कर रहे हैं और जो कमेंट आ रहा है, खास करके जो टेलीफोन आपका आ रहा है मेरा हौसला अफजाई करने के लिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम जो कहानी आपको बताएँगे ये चिंतन के ऊपर है। चिंता से चतुराई घटे, चिंतन से मिले राह। देखिए, चिंता माने प्रॉब्लम के बारे में सोचना और चिंतन माने उसका सॉल्यूशन के बारे में सोचना। इस कहानी एक बहुत बड़ा उदाहरण होगा कि आप चिंता से हटकर अगर चिंतन करते हैं तो बड़े से बड़े मुश्किल से कैसे आप निकल सकते हैं। बहुत दिन पहले एक बहुत बदमाश जमींदार हुआ करता था। वो अपने प्रजा के ऊपर, किसानों के ऊपर तरह तरह का टैक्स लगा देता था और नहीं वसूलता था तो उसका सब संपत्ति हड़प लेता था। एक बड़ा गरीब किसान था, उसका एक बेटी, बहुत सुंदर देखने वाली बेटी थी और उसने भी जमींदार का कुछ कर्ज था, कर्ज वो चुका नहीं पा रहा था, कर्ज पे कर्ज चढ़ते चला जा रहा था। तो एक दिन जमींदार को सूझा कि क्यों ना इस लड़की से ही शादी कर लिया जाए और उसके बदले में उसको संपत्ति माफ कर देंगे। तो वो जाके किसान को कहा कि देखो, तुम्हारा सारा कर्ज माफ हो सकता है अगर तुम अपना लड़की की शादी मेरे साथ कर दो। अब जमींदार का बात से तो किसान का होश उड़ गया, उसका बेटी का भी होश उड़ गया। बोला नहीं, ये कैसे संभव है? बोला चलो तब तुम पंचायत के पास चलो। अब पंचायत में जितने भी आदमी बैठा हुआ है सब जमींदार से इन्फ्लुएंस्ड है, लेकिन फिर भी पंचायत ने कहा कि देखिए, ये जो परिस्थिति आया है ये भाग्य से ये परिस्थिति को उत्पन्न हुआ है और भाग्य से ही इस परिस्थिति से किसान निकल सकते हैं। तो देखा जाए लक जो है, भाग्य जो है, किसान के साथ है कि जमींदार के साथ है। तो बोला कि ऐसा कीजिए कि यहां देख रहे हैं कि लाखों सादा और काला पत्थर बिखरे पड़े हुए हैं और उसमें से एक काला और एक सादा पत्थर आप अपना झोली में रख लीजिए और लड़की उसमें से एक पत्थर निकालेगी। अगर सादा पत्थर हुआ तो आपको लड़की शादी नहीं करेगी, आपको संपत्ति माने जो भी कर्ज है ऐसे ही माफ कर देना पड़ेगा। अगर काला पत्थर लड़की ने झोला से निकाला निकाली तो क्या होगा, लड़की को शादी करना पड़ेगा और संपत्ति माफ हो जाएँगे। और तीसरा, अगर लड़की इनकार करती है कि नहीं मैं पत्थर नहीं निकालूँगी तो किसान को जेल जाना पड़ेगा। ना ठीक है, अब मानना पड़ा। अब लड़की देख रही है कि जमींदार जिस समय झोली में पत्थर रख रहा है वो दोनों काला पत्थर ही बैग में रख लिया, झोला में रख लिया कि किसी भी हालत में लड़की निकालेगी तो वो काला पत्थर ही निकलेगा और लड़की को शादी करना पड़ेगा।
अब लड़की सोची कि हमारे पास तीन उपाय हैं। पहला उपाय तो हम जमींदार का ये बात को कह दे, लोगों को दिखा दे कि दोनों काला पत्थर जमींदार ने रखा है। लेकिन इससे क्या होगा, अभी तो हम बच जाएँगे, लेकिन इतना बदमाश जमींदार है कि इससे भी बड़ा बदला वो बाद में लेगा। दूसरा है कि हम काला पत्थर उठाए और शादी करके चले जाएँ। और तीसरा है कि हम इनकार कर दें और अपने बाप को जेल भेज दें। ये तीन ऑप्शन था। लेकिन उसने चिंतन की और उसने एक चौथा उपाय निकाला। जैसे लड़की को कहा गया कि भाई आप झोली से पत्थर निकालिए, लड़की ने झोली से पत्थर निकाली और हाथ से फिसलने का नाटक करके पत्थर को नीचे गिरा दिया। अब वहाँ लाखों सादा काला पत्थर है, उसमें पत्थर मिल गया। तो सबने बोला, क्या बेवकूफ़ लड़की है, पत्थर गिरा दिया, पत्थर गिरा दिया। तब लड़की ने कही कि सही में हमसे बेवकूफ़ी हो गई, पत्थर गिर गई, लेकिन कोई बात नहीं है, हमने तो एक पत्थर गिराया, एक पत्थर तो उनके झोली में है। अगर उनका झोली में सादा पत्थर है तो मैंने काला पत्थर उठाया था, अगर उनके झोली में काला पत्थर है तो हमने सादा पत्थर उठाया था। झोली को देखा गया, झोली में काला पत्थर है। अब जमींदार भूल भी नहीं पा रहा है कि दोनों हमने काला पत्थर रखा था, तो इसका मतलब लड़की ने सादा पत्थर उठाई थी और लड़की को शादी भी नहीं करना पड़ा और उनका संपत्ति भी रक्षा हो गई, सारे कर्ज माफ हो गए। दोस्तों, इस कहानी का मतलब यह है कि जब हमारे सामने विपत्ति आते हैं, हम चिंताग्रस्त हो जाते हैं और चिंता से चतुराई घटता है। हमें चिंता नहीं करनी है, हमें चिंतन करना है। हम इस प्रॉब्लम में हमको सॉल्यूशन कैसे निकलेगा, हम प्रॉब्लम में है, प्रॉब्लम में है, प्रॉब्लम में सोचेंगे तो और हमारा चिंता से सारा चतुराई, सारी बुद्धि खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर हम out of the box thinking करेंगे, जो सो सब आदमी सोचता है उससे थोड़ा हटके जरूर हम सॉल्यूशन सोच सकते हैं, इस विश्वास के साथ जब करेंगे तो हम लड़की के तरह हाथ से फिसल के पत्थर को गिरा देंगे और झोली से काला पत्थर निकाल के दिखा देंगे कि मेरे हाथ में सादा पत्थर ही था। ये कहानी बहुत जोरदार असर करता है। हम जब मैनेजमेंट पढ़ाते हैं, आपको लगता है आपको भी बहुत अच्छा लगा है, और अगर अच्छा लगा है तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके लोगों तक पहुंचा दें और इसका फायदा आदमी को मिले। बहुत बहुत धन्यवाद।